तो जीना कैसे बनाए काफी कुश्चन आ रहा तक कि सर आपके जो वीवर्स हैं हमारे जो वीवर्स है सब्सक्राइबर है उन्होंने काफी लोग कॉमेंट्स कर रहे थे इस तरह का ऐरिया है और इस तरह की हाई इसे हमारे पास उनके पास जो एरिया है 10 चैनल और हइड़ है 10 दस पिट दस इंची हाइट है तो हाइट में थोड़ा कन्फूज मत होना मैं आपको यहां पर किलर गर दूंगा हाइट कौन सी हम निकालते हैं एरिया कौन से निकालते हैं तो वीडियो खलाज तरह देखते रहें ना पॉस्ट इंपोर्टेंट है वीडियो को इसकी मत करके द अगर आपको टॉलेट नीचे बनाना है तो तो नीचे भी हम टॉलेट बनाएंगे जैसे कि हमारे पास यह लैंडिंग होती है जो चौंकी इसका बोलते हो तो इसके नीचे हमें एक टॉलेट बनाना है और हमें यह एरिया है दस पीट शेंची का है तो एरिया कौन से रहेग होती है आप आप open her वो जो गती है का टोप horrible इसद तो हमारा टोप हो जोता है यह फुलूर तो फुलूर जैसे घराउनि फ्लूर फुलूर फ़श्ट फुलूर का दू लेवल यह लेते हैं यह पास से हम फ्लूर है और उचा होता है, तो Пिलीन्थ लेवल से ही आप लिश्कोन ले कर चले गें, क्यूंकि जिसे कि मैं आपको दाएटा हूँ, जिसे कि हमारे पास यह एरिया होता है, फरंट का एरिया होता है, तो यहां पे हम एक entrance मताःते हैं, एक entrance मताते हैं, तो यहां पे भी इस टैप बना दें जैसे कि दो स्टैप बना रहे हैं तो जैसे यहाँ अपर चड़ते हो तो यहां पर सकते हो जैसे कि दो तीन और यहांपर ऐसे स्टेप्स तो यहां पर पुरी चोग हो जाती है या फिर इसे से कट भी कर सकते हो फिर ऐसे ऐसे स्टेप इसमें आप यहां पर दे सकते हैं फिर यहां पर चोग हो जाती है फिर आसे यह ऐसे स्टेप्स दे सकते हैं तो यह हमारे पास जो यह प्लिंट लेवल के लिए क्यूंकि डाउन रखते हैं जैसे कि गारी किंग करने के लिए लिए इसके प्लिंट लेवल उचा जाता है वाइद अवे फ्यूचर में आपकर जो रोड होता है यह जो गली होती है तो यह उचा भी हो सकता है तो उस condition में इसलिए हमेशा फ्लाई लेवल जो थोड़ा डाउनाख लेते हैं जो एंट्रेंस होता है और जो होते हैं जो हाईट होते हैं ज्चाड़ा रगलेते हैं ताकि मित्टी है निचे ग्राउड level से कि नमी और दूसरा हमारे पास रोट लेवल से जो पानी आता है तो यह म judicial हम इसको हम सबसे पहले हायद को कैगले हैं तो हमार पास है 10 10 निकालते हैं इंच के अंदर तो धस in to 12 plus 10 तो कितना हो जाता है 12 दाहम 120 120 और plus 10 तो 130 इन्च हो जाता है ठीए, तो हमारे पास 130 इन्च हो गया अब बात करते है 130 इन्च के लिए तो हमारे पास यह वाला जो एरिया होता यह हमको минимум कम से कम यह तीन फिट रखना ही होता है यह हमारे पास तीन फीट रखना होता है और यह वाला जो हमारे पास इस पेस है यह हमारे पास बसता है साथ फीट साथ फीट बसता है अब इसमें राइजर और ट्रेड की बास करते हैं जैसे कि यह हमारे पास होता है यह होता है यह होता है ट्रेड ठीक है यह होता है ट्रेड पर यह वाला जो होता ही होता है राइजर करighing इस से कैफिलेट करें हमारे पास अचरेट हाइड प्लूर ओर इस एBu की सूरे से चोराई हो जाते है यह थीन फिट और यह भी हमारे पास बहस जाता है तीन फिट यह भी थीन्फिट बसता है हमारे पास यह वे तीन फीट बसता है और बाकी जो हमारे बसता है यह हमारे चोकी तीन फीट की हो जाती है और यह हमारे पास साथ फीट की बसता है अब हमें इस साथ फीट को हमें देखना है और यह वाली जो हाइट है इसका जो टोप है वह हमें कैलकुलेट करना है सबसे पह तो इसमने स्टेप समय वहें हमारे पास साथ फीट तो सात कितना होजाता है हमारे पास viola जाता है सब्वोफेंगा हम पहला हो सकते हैं तो यदि हाएं कम से कम भी नौ तो 84 को हम अगर हम बात करते हैं 9 इंची कम से कम अगर थोड़ा कम से कम हाइट लेकर चले तो 991 नोनीम 81 इंच बसता है तो हम क्या ले सकते हैं तो 84 को हम अगर बात करते हैं तो 84 से 84 भाग 9 करते हैं तो हमारे पास 9.33 माइनस नो गुना आट तो फुट तो यह मारे पास 9 इंची और यह धाय सूत्र तो 9 इंची धाय सूत्र का हमारे पास एक स्टैप बन जाता है क्योंकि हमारे पास जगे ही कम है तो इसी बेस पर हमें जीना का स्टैप से कवर करना पड़ेगा तो 9 इंची धाय सूत्र का हमारे पास बन जाता है तो कितने स्टैप्स बनते हमारे पास 9 तो यह हमारे पास स्टै स्टेप्स बनते हैं तो यह स्टेप्स बनते हैं अब राइजर की ने मनेंगे राइजर प्लस वन होता है क्योंकि जो हमारे पास यह होता है जो लाश में जो चोंकी होते हैं वो प्लस हो जाता है तो यहां पर हम करते हैं नाइन प्लस वन तो हमारे पास हो जाते हैं टैन स्टे जदर हम चैभन कम से खते हैं अगर हम कम से कम हाइड लेकर चलते हैं साथ फिट की हैट कव से खम साथ पिट की हाइड कम से खाई चाहिए या परि साढ़े साथ फिटूर्य की हाइड कम से क biss है डाउन करना पढ़ेगा स्मयं ठीक है नहीं अगर दर देते हां तो यवर देटें तो आपको कभाइल लेकिन हमें क्या निकालना है जैसी कि मैंने आपको यहां पर निकाल चुका हूं मैं राइजर अब हमें निकालना है राइजर की हमारे यह तो कोई 10 इस्टेप कोनी वंगे राइजर यह वाले यह वाले जो राइजर होंगे दस स्टेप काहा पर गाँपे लेंडिनिνंग को मिला गर इसका यह एक 2-3-4-5-6-7-8-9-10 एक दो तीन चार पांच छे साथ-8-9-10 तो ये दस स्टेप जो हो जाते है हमारे पास ये वाली हाइट हो जाती है तो ये वाली जो एक की हाइट होगई हमारे पास कितना हो गया और ये वाली की कितनी हो गई तो 9.50 नो इंची धाय सूतर हो जादागा ठीक है यो हम निकाल लेते हैं मिनिमूम इतना हम रख सकते हैं मुवेन वाली घर बनाने में पहले अगर आप यह बना रहे हो अगर मारपास जो जगह है उसके बेस पे हम इस तरह बना सकते हैं पर लेकिन अगर हमें इस्टेंडर लेकर जासे दस इंच चैप पर इस सद्धाइ्ट बचा हुआ है उसके वैसमें राइजर और जो ट्रेइड है हमारे पास जो जिसका बोलते हो पैडिए क्याले पड़ती है कि हमें किसमें कितना तक हाइट तक बनाना सकते हैं पर तो हम यह हम सीख रहे हैं तो हमारे पास यह हाईट बचती है यह हमें पत्राइब गया कि हमारे पास 9 step आ रहे वाले जो यह वाले आते हैं 9 आएंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 आ जाते हैं क्योंकि जो 10 वा रहता है वो landing होता है जो चूंकि आम उसको बोलते हो ठीक है तो हमेरे पास अब हमें निकालना ये वाली height क्या आएगी तो वो height हम निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा कि सबसे पहले हम देख लेते हैं कि height क्या बन रही है तो riser हम 8 inch का भी ले सकते हैं 8 inch का ले सकते हैं और steps कितना है 10 हाँ तो कितने मां जक्ते हैं तो आब धाइं 8 rajasue बन जाता है तो असी yüzden में कितने फिट को कितने सूझळ कितने वह जाते हैं बारा कज रचिक 72 तो दौसा हो जाते हैं तो 72 इनची हो ते तो हमारे पास किसकी था मां बसता है आठ इंची ठीक है तो आठ इंची बसता है तो बार्चिक बहातर इंची असी में से बहातर इंची बसते हैं तो छे पुढ़ाएप्ट Visa podcast रेगाज सकते हैं इससे उल्सन करता है टो चार इंची में से हम यह वाले जो हीड़् वसती वह जाता है तो वह बसता हैं 600 चार इंची पारिंची जैर इंडर से अंदर अगर हम इसको थोड़ा डॉंट कर देते जैसे कि यह वाला फॉलूर है इसे हम फॉलूर से धुर्ण कर देते हैं तो छहपीर आट इंची में ले सकते हैं कि अग एक संग किनी होती हो तो वह अपकर ले सकते हो तो यह बन गया तो हमारे पास कितना हुआ तो कितना हुआ ँची यो हमारे पास बसता है आज़िए जो इंची आपर आगे बढ़ते हैं तो टोटल हाइड वह किल देल हो झाल है और दस में से चार गये कि तो कितने बसता है चार फीट तो 4 फीट दो इंची तो it कितने स्टैपस बनेंगे यह स्टैपस है कितने बनते हैं तो हमारे पास ay نت इंच तो 50 में से अगर हम इसको बड़ाते हैं हमारे पास राइज़र की हाइट है आठ इंची तो आठ चोग बतिस आठ पंजे चालिस अर्चिंग 48 तुम्हार पस 48 इंच हो जाता है और दो इंच फिर भी बच जाते हैं ठीक है तो दो इंच को आप क्या कर सकते हैं सूत्र में कर लियो तो दो गुना आठ एक इंच में कितने सूत्र होते हैं एक 5 6 10 उपर हमने कि तरह नहीं है आड़ 58 तो यह हमारे पास छैस्टेफ तो 1 2 3 4 पांच ईया वालवा जो हमारे पास चल जाता है चैंट तो चैंट 7 8 2ad पांच शे तो आर्ट दोनी 16 अर्शिंग 48 तो हीर टोटल कितना हुआ अर्टालिस इंची बट्ले लिगे नदे हैं पचास इंची दो इंची बज़ता है तो जो दो इंची बज़ता है अब उसको भी एक-ख सुतर होता है तो तो क्यूवकि हमें को सिकरे कि कि बराबर देखो चाहतो आप इसमें बराबर कर सकते हो कितने सोबर दस स्टेप्स पलच हैं तो सोला स्टेप्स बंदते हमारे पास तो सोला स्टेप्स में अगर एक एक सूतर है तो एक सूतर में सभी को बाढ़ दे तेजसे की राजर की हाइट आ जाती हमारे पास आट इंच तो जब हम इसे को बराबर करते हैं तो सभी में बराबर में बढ़ जाएगा अगर आप नहीं चाहते हो कि ये नीचे बराबर ही रखना चाहते हो तो अगर आप इसमें रखना चाहते हो तो इस वाले जिसे में बाढ़ सकते हो या इसको कम ज्यादा भी कर सकते हो जैसे कि हमार हम इसको और कर दे पांच तो 50 भाग साथ पॉइंट पांच है तो इसमें हम ऐसे बड़ सकते हैं तो यह अब इसको श्टाप practitioners जो है आठ इंची आठ इंची की जिए साथ साथ इंची साथ पुंच आठ इंची है से इसमरी आप कर सकते हो ठीक है जैसी कि हमारे पास है पचास इंची पचास इंची миस्umm साथ अगर आप इसमें साथ स्थ्टेप से मना सकते हो जैसे कि पचास बाग साथ तुम्हारे पास बसता है साथ यह मारे पास और आज जारा ता साथ इंची माइनस सोरी उना आठ तो महले पास एक सूतर तो साथ इंची एक सूतर का मह 12 इंची में कितने हो रहे है 16 सूतर है तो 8-े तो लगबग तीन सूतर 20 चजञाव सब्सद्स कर हैं तो लगबग 8-nelle- 15 सूतर तो 6-181 तो הממाव कर भाद बैसे में आपको यह बढ़ जाता है ठीक है और यह वाली जो हाइट है यह वाली हमारे पास थी पहले आल रेड़ी तो कितना था नो फिट नो इंची धाय सूतर है तो यह वाली जो हाइट यह लंबाई है यह वाले जो लंबाई है कितनी निकल कर जाती है तो वह आ जाती है हमारे पास एक दो तीन चार पांच तो यह हमारे पास कितने है पांच तो पांच गुना 9.33 9.33 से ही गुना करेंगे नाकि 9.25 से गुना करेंगे तो 9.33 जो हमारे पास आजाता है 46.65 तो लमसम हमारे पास कितना आता है यह 47 इंच तो यह हमारे पास 47 इंच के असपास बच जाता है तो इसको हम भाग कर लेते हैं फिट के अंदर तो 47 भाग 12 तो हमारे पास कितना था है 3.91 तो माइनस 3 गुना 12 ग्यार इंची तो 3 फूट 11 इंची आपके पास यह वाला लेंथ बच जाते है ठीक है तो हमारे पास टोटल इस तरह से राइजर जो कैमिलेशन है वो हम निगाज सकते हैं जैसे कि हमारे पास यह आ गई तो यहां से हमारे पास आ गया था यह वाली जो है 3.9 इंची या फिर जिसको हम बोल सकते हूं 47 इंची इस टप्स कितने बने पाच 06 1 2 3 1 2 3 4 5 और यह छटा आपकी 4 हो जाती है लीडनिंग मढ़े जाती है जो अगर 앞에 camera बना हुगा है तो यहांपे आप आताने से gate लगा सकते हो तो इस तरह से आप गेट आसानी से यां लगा सकते। शॉप इस तरह से अप चड़ जाती है तो ट्विलेट हमारा पास आसानी से यां पर इस तरह से पर जाता हैं तो I hope आपको टोपिक के लिए रहो होगा तो थेक्स पूराचिंग इस वीडियो बने आप साल मिसले नाइस वीडियो में बाइबाए